लो दोस्तों आप देख रहे हैं सिव साइं इलेक्टिकल दोस्तों आज हमारे पास एक इलेक्टिक केटल है तो आज हम इसी को प्रिपेर करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों इसको चेक कर लेते हैं तो सबसे पहले हम अपने Continuity Testorg से इसको में से चेक कर लेते हैं प्लग भी लगा कर देखते हैं इसमें continuity आ रही है कि नहीं देखिए इसमें कुछ continuity नहीं आही है लिमें स्विच अनौफ करके भी आपको दिखा दिया और अब यह इसका जो बेस है तो इसमें देखिए दो पिन आपको नजर आ रही होंगी एक यह और एक यह तो सबसे पहले इसकी में लीड है इसी को चेक कर लेते हैं इन दोनों प्वाइंट के साथ में तो हम यह से तो ठीक है यह भी ठीक है तो यह हमारा इसके भी सैये बिल्कुल सही है तो आब हम उलेक्टिक केटल को चैक कर लेते हैं जो नीचे की तरफ यह साकेट है तो देकेए दोनों रिंग हैं यह चेक कर लीए हमने continuity tester से इसमें continuity नहीं आ रही है और यह हम switch on off करके भी यह चेक कर लेते हैं तो देखे दोस्तों यह continuity नहीं आ रही है तो इसका मतलब यह है कि यह इसका जो socket है यही खराब हो सकता है तो उससे पहले हम इसका जो यह तीन screw जो लगे हुने हैं इनको खोल कर चेक करेंगे कि इसमें कौन सी चीज खराब है एलिमेंट खराब है या फिर इसका जो on off switch है वो खराब है या फिर यह socket खराब है तो यह तो हम खोलने के बाद ही पता चलेगा और चेक करने के बाद पता लेगा देखे दोस्तों अब इमने इसको यह कवर नीचे का इसका खोल लिया है तो देखिए कुछ ऐसा दिखता है यह अंदर से kettle और यह जो इसका राउंड राउंड शेप में यह इसका element है और देखिए यह जो दो तारे यह जो switch है यह इसकी जो दो वायर जो आ रखी है यह यह वाली है तो हम इनको है चेक कर लेते हैं पहले तो यह हम शीरिश踏स्टर से चेक करें तो दीकिए दोक्तों यह वायर बिल्कुल सही है अब हम of करके भी सको चेक करेंग है देखिए यह a-off हो गया और फिर दुबार मिनदण करके फिर चेक करके दिखाते हैं यह देखें यह स्विश्ष बिल्कुल ठीक है और यह जो तो अब यह देखे इस साइड से यह उपर वाले पॉइंट से आ रही है और इसमें नहीं आ रही तो देखे दोस्तों इसका जो इसके अंदर एक छोटे-छोटे पॉइंट होते हैं वह पॉइंट जल जाते हैं तो उसके साह उसी से ही इसके अंदर कंटिन्यूटी नहीं आपा इसको निकालके और यह वाला सोकिट हम चेंज कर देते हैं तो दोस्तों जैसे हमने को ला था हमने उसी तरीके से इसका element इसका सोकिट जो है हमने चेंज कर दिया है और अब हम इसके स्कुरू लगा देते हैं और फिर हम आपको इसको अन करके दिखाएंगे आप इसकुरू यह हमने को टाइट कर लेते हैं ठीश सही से अब हम इसकुरू हमने को टाइट कर लिये हैं और अब हम एदे के सिरीज टेस्टर से यह बिल्कुल कंटिनूटी आ गई है और यह अब हमने स्विच आउफ कर दिया है तो देखें सुष आउफ होने पर ओफ भी हो गया है और फिर दूबारा से चेक करा देते हैं यह देगे दोस्तों कंटिनूटी आ गई है और अब हम इसके बेस पे रखकर और आउन करके अब हम आपको दिखा देगे अब यहाँ पर भी continuity आ गई है प्लग में तो देखे तैंक यू दोस्तो वीडियो देखने के लिए